हेलो, नमस्ते and welcome back to our channel Paw's Hut rescue and creations. कैसे हैं आप सब लोग? तो आज फिर मैं आप लोगों के साथ में एक डीआईवाई शेयर करने वाली हूँ। ये ऐसे जो कार्डबोर्ड होते हैं ना, वो हमारे घर में अक्सर पड़े रहते हैं। कार्डबोर्ड बॉक्सेस आते हैं, आपने देखा कार्डबोर्ड की हालत कितनी ख़राब थी, फिर भी मैंने उसके अंदर से ना ऐसे पीस काट लिए। चार पीस मैंने कट किए और इन दोनों पीसेस, दो दो पीस अलग अलग किए। मैंने दो बनाने थे डीआईवाई, जिसके लिए मैंने मास्किंग टेप की हेल्प से इसके एजिस को ना अच्छे से सील कर दिया है। आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे से मैंने इनको सील किया है। इसी तरीके से इनको सील करना है और उसके बाद में मैंने बनाया है मार्बल पाउडर और फेविकोल का एक मिक्सचर बना करके मैं इसके ऊपर ना अच्छे से इसको कवर कर दूँगी, जिससे कि एक तो ये अच्छे से प्लेन हो जाएगा और दूसरा जो इसका जो उबड़ खाबड़ सा एरिया है ना वो पूरा ठीक मतलब प्लेन हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, वो करना है। तो जब हमारे पास ना वेस्ट पड़ा रहता है तो हम क्या करते हैं, यूज़ली उसको ना डिस्कार्ड कर देते हैं या सड़क पे फेंक देते हैं। तो उसकी जगह पर हम अगर उनको थोड़ा सा भी यूज़ करें ना, क्रिएटिव तरीके से उनको अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी सी चीज़ें बनती हैं, है ना। तो वही चीज़ सोचते हुए मैंने ये बनाया है और मैं ये बना रही हूँ अपनी वॉल के लिए ना। मैं महंगे डेकोर पीस ख़रीदना पसंद नहीं करती क्योंकि यूज़ली मैं रहती हूँ रेंटेड अपार्टमेंट में, तो इसलिए मैं ना महंगे प्रोडक्ट ख़रीदना यूज़ मतलब पसंद नहीं करती। तो मैं चाहती हूँ कि मैं घर पे ही बनाऊँ। अब वो जो मार्बल पाउडर का वो मिक्सचर था वो लगाने के बाद मैं इसको ना गीला हाथ करके ना पानी से फिंगर पे पानी लेके तो मैं इसको ना एजिस को इसके अच्छे से प्लेन कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल प्लेन हो जाए और सरफेस इसका बिल्कुल क्लीन हो जाए। मार्बल पाउडर का जो मिक्सचर वो बनाने के लिए मैंने लिया है पाँच, चार से पाँच स्पून मार्बल पाउडर और इसके अंदर ना मैंने फेविकॉल मिक्स करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप फेविकॉल कोई भी ले सकते कोई भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर लिया है फेविकॉल एम आर जो आता है वो मैंने यहाँ पर लिया है। आप कोई सा भी फेविकॉल ना यूज़ कर सकते हो, लेकिन होना फेविकॉल ही चाहिए, कोई और यानी कि फेविबोन या फिर कुछ और नहीं होना चाहिए, फेविकॉल ही मिक्स करना है इसके अंदर। तो अच्छे से इसको ना मिक्स करके एक पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल सॉफ्ट सा पेस्ट इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में ये बन जाएगा। अगर लम्स रहेंगे ना तो बिल्कुल भी अच्छा ये जो आपका पेस्ट है वो नहीं बनेगा, तो लम्स फ्री बिल्कुल होना चाहिए। उसके बाद मैंने इसको पेस्ट करने के बाद में सूखने दिया। जब ये सूख गया तो उसका काम मैं तो आगे कर रही हूँ। इसके दोनों के अंदर मैंने अलग-अलग से डिज़ाइन बनाए और बीच में दूँगी एक बड़ा, थोड़ा सा बड़ा राउंड शेप का मिरर, और ये मैं बनाने जा रही हूँ मॉडर्न मिरर वर्क, है ना। तो <clears throat> आजकल ये चीज़ ना बहुत ट्रेंड में है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको घर पर ही बना लूँ, क्योंकि मैंने ना ऑनलाइन जब इसको चेक किया तो ये इसका रेट काफ़ी ज़्यादा शो हो रहा था मुझे, लाइक बारह सौ, पंद्रह सौ, हज़ार इस तरीके से मुझे जो इसके प्राइजेस थे वो शो हो रहे थे। तो मुझे लगा कि मैं क्यों ना बहुत कम कॉस्ट में इसको घर पर ही बना लूँ। तो देखिए, जो वेस्ट सा कार्डबोर्ड था उसके साथ मैंने इसको कैसे बना लिया और बहुत बनने के बाद में सच में बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था ये। तो आगे दिखाती हूँ मैं, ये देखिए, ये मैंने ऑलमोस्ट एक अपना कंप्लीट कर लिया है। अभी मैं इसको ना लास्ट में थोड़े से जो रहते हैं मिरर्स वो लगाने के बाद मैं इसको कंप्लीट कर लूँगी और फिर दूसरा भी ऐसे ही कुछ अलग डिज़ाइन का बनाने वाली हूँ। तो आपको ये कैसा लगा? मॉडर्न मिरर वर्क मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं तो ऐसे ही छोटी छोटी चीज़ों से जुगा, जुगाड़ करके ना एक तो अपना टाइम जो है वो मैनेज कर लेती हूँ, पास कर लेती हूँ और अपने आप को फ्रेश कर लेती हूँ और साथ ही साथ बहुत कम रेंज में ना मैं अपने डीआईवाई बना के अपने घर को ना डेकोरेट कर लेती हूँ। अब ये बनने के बाद मैंने इसको दिया सूखने के लिए और उसके बाद मैंने इसको ना वॉल पे हैंग किया अपनी वॉच के साथ, तो ये बहुत सुंदर लगा। रात को बनाते बनाते मुझे काफ़ी टाइम हो गया था, तो मैंने सुबह जब इसको वॉल पे हैंग किया तो मैंने इसका वीडियो बनाया था छोटा सा और बहुत सुंदर लग रहा था। सच में सुबह सुबह उसको देख के ना मन खुश हो गया। और आजकल तो मिरर वर्क बहुत चल रहा है, ऐसा जो मिरर्स है ना इनका काम बहुत महँगा बिक रहा है और बहुत चल रहा है। आगे आपके साथ में और भी मिरर्स से रिलेटेड वीडियोस मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, तो बने रहिएगा मेरी वीडियो के साथ में और बताइएगा कि ये दोनों जो डीआईवाई प्रोजेक्ट हैं वो कैसे बने हैं और वॉल पे लगने के बाद कैसे लग रहे हैं। तो अगर आपके पास भी ऐसा वेस्ट पड़ा है ना तो प्लीज़ इसको यूज़ कीजिए और बनाइए बहुत सुंदर सुंदर से डीआईवाई और अपने घर को बहुत कम बजट में सजाइए, है ना। कमाल का आइडिया भाई, मुझे तो बहुत सुंदर लगा। अब आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा। और अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ना तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके ना लाइक और शेयर बहुत कम आते हैं और इसलिए ना थोड़ा सा ना ये हो जाता है कि यार इतना मेहनत करती हूँ, क्योंकि हम लोग ना बहुत मेहनत करते हैं ये छोटी छोटी चीज़ें बनाने के लिए। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब ये देखिए वॉल पे लगने के बाद सुबह के पौने नौ हो गए थे और मुझे ना शॉप पर जाने की थोड़ी जल्दी हो रही थी, फिर भी मैं सुबह सुबह उठ के ना इसको मुझे पूरी रात ऐसा लग रहा था कि मैं उसको कब हैंग करूँ कब करूँ। तो अब मैं चलती हूँ, मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।